महराश्ट्र पिछले एक महीने से मीडिया की सुर्ख्यां बना पाई और महराश्ट के ड्रामे पर रोज एक से बढ़कर एक बड़े खुलासे हो रहे हैं पहली ये था कि हमारे पास बहुत है फिर बहुमत नहीं मिला और बीजेपी ने फ्लोर टेस्ट से पहले ही अपने सीएम का इस्तिफाल ले लिया उसके बाद जो ड्रामा एंसीपी कॉंग्रस और शिवसेना का चला वो तो आप जानते ही उसके बाद आखरकार उधवठाकरी की सरकार बनी और लोगों को शान्ती मिली लेकिन उसके बाद बीजेपी में रोज खुलासे हो रहे हैं हार के बाद देवेंद्र फंडवीस पर बीजेपी के ही नेता अब हमला करना शुरू कर चुके हैं इसी कड़ी में सबसे पहले एकनात खड़से ने हमला किया और उसके बाद पंकजा मुंडे ने फेस्बुक पोस्ट लिखकर हडकम्प मचा दिया और फेस्बुक पोस्ट में लिखा है कि अब कुछ बड़ा करना चाहिए और इसका खुलासा वो अपने पिता के जर्म दिन पर करेगी अभी यही चल रहा था कि बीजेपी के करनाटक से सांसद अनंत कुमार हेग्डे ने अपने बयान से बीजेपी में भूकम्पला दिया उन्होंने कहा कि महराष्ट में 80 घंटे की सरकार बना कर हमने केंद्र सरकार के 40,000 करोड रुपे बचा लिया अनंत यही नहीं रुके और उन्होंने आगे कहा कि महराष्ट में हमारादमी फर्णवीज 80 घंटे के लिए मुख्यमंत्री बना और उसके बाद स्तीफा दे दिया उन्होंने ये नाटक क्यों किया? क्या हमें नहीं पता था कि हमारे पास बहुमत नहीं था और फिर भी वो CM बन गये? ये वो सवाल है जो हर कोई पूछ रहा है बीजेपी सांसद अनंत हेगडे के बयान से बीजेपी में हरकम पच गया और हेगडे का बयान सीधे सीधे मोदी और अमिजशा पर हमला माना जा रहा है मोदी शा संसद में साधवी प्रग्या से पहले ही परिशान थे अब विपक्ष को एक और मुद्दा मिल गया जिससे बीजेपी को विपक्ष असहज कर सकता है जिस बीजेपी की सरकार को लेकर बीजेपी के बड़े-बड़े नेता तारीफ करने से फूले नहीं समाते थे उसी बीजेपी में अब धीरे-धीरे ही सही लेकिन विरोध के स्वर उठने लगें जिसने मोदी अमिजशा के माथे पर पसीन अला दिया विपवश को तो छोड़िये जब अपने ही अपनों पर इस तरह से हमला करेंगे जिसका मोदी अमिजशा को तनी भी भान नहीं होगा लेकिन खुद बीजबी से बीजबी के लिए विरोध के स्वर उठना मोदी अमिजशा के लिए खतरे की घंटी है अब देखना दिलचास्प होगा कि मोदी शाह बीजबी को कैसे समभालते है और बीजेपी के अंदर से ही बीजेपी के लिए उठ रहे सवाल का जवाब कैसे देते हैं?